नमस्कार साथियों, मैं कृष्णा सिंह और आप देख रहे हैं YouTube channel education portal Krishna. इस वीडियो के माध्यम से हम लोग धारा 144 से संबंधित अनेक महत्वपूर्ण तथ्यों की जानकारी प्राप्त करने वाले हैं। पिछले दिन यानी कि एक फरवरी से इंटरमीडिएट की परीक्षा प्रारंभ हो चुकी है और इस परीक्षा की समाप्ति के बाद 17 फरवरी से मैट्रिक की भी परीक्षा प्रारंभ होगी। एक फरवरी से पहले सरकार द्वारा अनेक महत्वपूर्ण परीक्षा से संबंधित गाइडलाइंस जारी किए गए हैं और उस गाइडलाइंस में एक यह भी थी धारा 144। क्या आपको पता है कि धारा 144 क्या होता है? धारा 144 कौन लागू करता है? धारा 144 कब और कितने समय तक के लिए यानी कितनी अवधि के लिए यह प्रभावी रहता है? और धारा 144 के उल्लंघन करने वाले व्यक्ति पर इसकी सज़ा का क्या प्रावधान है? तो इसी से संबंधित इन सारे सवालों का जवाब हम लोग इस वीडियो के माध्यम से ढूंढेंगे। तो सबसे पहले हम लोग समझ लेते हैं कि धारा 144 होता क्या है। धारा 144 किसी भी इलाके में शांति व्यवस्था को बनाए रखने के लिए सरकार द्वारा लगाई जाती है, यानी जिस इलाके में इस धारा को लगाई जाती है वहाँ के जिलाधिकारी द्वारा एक नोटिफिकेशन जारी कर यानी सूचना जारी कर इसको लगाई जाती है। उसके बाद हम लोग समझते हैं इसे कौन लगाता है। तो स्पष्ट हो चुका है, समझ ही चुके हैं कि इस धारा को लागू करने के लिए जिला मजिस्ट्रेट यानी कि जिलाधिकारी द्वारा एक नोटिफिकेशन जारी की जाती है और उसके तहत धारा 144 लागू की जाती है। इसके बाद हम लोग अगले पॉइंट पे बात करते हैं कि कब यानी कि धारा 144 कब और कितने समय के लिए प्रभावी रहता है। तो धारा 144 जब लागू की जाती है उस तिथि से केवल दो महीने तक यह प्रभावी रहता है, लेकिन किसी विशेष परिस्थिति में राज्य सरकार इसे छः महीने तक बढ़ा सकती है। समान स्थिति हो जाने पर यानी कि छः महीने तक यदि धारा 144 बढ़ाई गई हो और उसी बीच में उसके अंदर ही यदि समान स्थिति हो जाती है उस इलाके की, उस क्षेत्र की, तो पुनः उसे वापस ले लिया जाता है। इसके बाद हम लोग इस बात को भी समझ लेते हैं कि धारा 144 जब लागू की जाती है तो इसका प्रभाव उस एरिया में क्या-क्या होता है। तो इस धारा के लागू होने पे चार या चार से अधिक व्यक्ति एक जगह इकट्ठा नहीं हो सकते हैं। कोई अशांति या तो फिर घूमने फिरने की जो प्रक्रिया होती कहीं जाने की, उसमें चार या चार से अधिक व्यक्ति नहीं जा सकते हैं। कभी-कभी ऐसी भी होती है, यानी जिलाधिकारी द्वारा ऐसा भी निर्देश दिया जाता है उस धारा के अंतर्गत कि वाहन पर भी रोक लगा दी जाती है।
और इसके बाद हम लोग अंततः यह समझ लेते हैं कि यदि कोई व्यक्ति धारा 144 का उल्लंघन करता है तो वैसी स्थिति में उसके लिए क्या सज़ा का प्रावधान, उसके लिए क्या Punishment मिल सकता है। तो अधिकतम जो व्यक्ति इस धारा का उल्लंघन करते हुए पकड़ाए जाते हैं तो अधिकतम तीन साल की सज़ा हो सकती है और इसके साथ साथ भारी जुर्माना भी लगाया जा सकता है, या तो फिर तीन साल की सज़ा और भारी जुर्माना दोनों लगाया जा सकता है। तो बिहार इंटरमीडिएट जो परीक्षा चल रही है उसमें परीक्षा केंद्र से 200 मीटर की दूरी तक धारा 144 लगाई गई है। ऐसी स्थिति में कोई अनाधिकृत व्यक्ति स्टूडेंट को छोड़ करके वहाँ तक नहीं जा सकते हैं, उस एरिया में, उस क्षेत्र में 200 मीटर के एरिया में यदि वह पकड़े जाते हैं तो वह अधिकतम तीन साल की जो सज़ा होगी उसके भागीदार होंगे और फिर भारी से भारी जुर्माना भी उस व्यक्ति पे लगाया जा सकता है, या तो फिर दोनों उस व्यक्ति पे लगाया जा सकता है। तो यह थी कुछ महत्वपूर्ण जानकारियाँ जो कि धारा 144 से संबंधित थी। तो निश्चित रूप से यह छोटी सी जानकारी आपके ज्ञान में ज़रूर वृद्धि करेगी। Thanks for watching, good bye.